दो हज़ार बीस में दुनिया ने सबसे ज्यादा किसी चीज का इंतजार किया है तो कोरोना के वैक्सीन का। दो हज़ार इक्कीस में उम्मीदें इसलिए बढ़ गई है कि Rajasthan में भी DRY RUN शुरू हो गया है। हमारे साथ हैं Rajasthan के स्वास्थ्य मंत्री raghu sharma, उनसे बातचीत करते हैं। सर, उम्मीद लोगों को बढ़ गई है, आपने आज DRY RUN किया है, तो कैसे होगा, क्या इंतजाम है?
देखिए, भारत सरकार ने इकतीस दिसंबर को हमको कहा वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कि आप राजधानी में तीन जगह पर DRY RUN करिए। वैक्सीन तो आई नहीं है अभी, लेकिन उसका ट्रायल करिए। तो हमने कहा ठीक है। हमने जिला कलेक्टर से बात करके, क्योंकि Rajasthan बड़ा प्रदेश है, तो यहाँ तीन की जगह हमने चार तो राजधानी में ही DRY RUN कर रहे हैं और पंद्रह जगह हमने छह जिले और चयनित करके, ताकि शहरी क्षेत्र भी हमारा कवर हो जाए, ग्रामीण क्षेत्र कवर हो जाए, जिला अस्पताल कवर हो जाए, हमारे जो प्राइवेट हॉस्पिटल है उनको भी हम कवर कर लें और Rajasthan में ये DRY RUN शानदार तरीके से हो जाए। बेसिकली ये ट्रायल है, जब आप वैक्सीन लगाएंगे तो किस रूप में आपके सामने कठिनाइयां उपस्थित हो सकती है, उन उन कठिनाइयों का असेसमेंट करने के लिए, ताकि जब वैक्सीन शुरू हो तो किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आए, दिक्कत आए तो उसको हम मीट आउट कर सकते हैं दिक्कत को। अब ये कोविन सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर बनाने की बात है, कोल्ड चेन मैनेजमेंट की बात है, उसके लिए हमने पूरी तैयारी की है ताकि प्लानिंग से हम टीकाकरण का काम कर सकते हैं। उसके अलावा पच्चीस हेल्थ वर्कर को एक जगह पे हम वैक्सीनेशन के लिए वैक्सीनेशन देंगे, उनको हमने ट्रेनिंग दे दी है बाकायदा। उसमें पांच लोग वो भी हैं जो वैक्सीनेटर हैं, जो वैक्सीन लगाएंगे। सबसे पहले उन्हीं को सुरक्षित करेंगे, वो तैयारी हमारी हो गई। हमने वैक्सीन के जो साइट है उसमें इंटरनेट कनेक्टिविटी है, बिजली की है, उसमें सिक्योरिटी का अरेंजमेंट है और उसमें कोविड संक्रमण से फैलने वाले जो खतरे हैं उनको रोकने के प्रोटेक्टिव मैनेजमेंट है। तीन कमरों का वो बनाया हमने, एक गेट से आप घुसेंगे, दूसरे से आप निकल जाएंगे वैक्सीन लगा के। तो ये सारा प्रबंधन हमने किया है। उसके अलावा DRY RUN की प्रभावी मॉनिटरिंग करने के लिए हमारे प्रमुख शासन सचिव, जिलों में जिला कलेक्टर से बात की गई है, स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को तैनात किया गया है, सबकी ट्रेनिंग की गई है। और सबसे बड़ी चीज ये है कि कोल्ड चेन का प्रबंधन, वैक्सीन की सप्लाई और जो स्टोरेज है उनका माकूल व्यवस्था करना, ये तमाम चीजें, इतनी लॉजिस्टिक्स क्या रहेंगे उसकी व्यवस्था करना है। तो इन सब चीजों के लिए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को हमने ट्रेंड किया है, ट्रेनिंग दी है। सबसे बड़ी चीज क्या है, एक दिमाग में रहती है कि साइड इफेक्ट कुछ आ गया, साइड इफेक्ट अगर आ गया तो उस उसके लिए आदमी के जीवन को बचाने के लिए क्या मैनेजमेंट होगा, उसके लिए भी हमने एक सौ चार एम्बुलेंस, एक सौ आठ एम्बुलेंस और बाकायदा पूरा सिस्टम डेवलप किया है ताकि वैक्सीन का कोई साइड इफेक्ट आए तो आदमी के जीवन को बचाने के लिए हम तैयार रहें। उसकी ट्रेनिंग पूरी हुई है RAJASTHAN में। तो RAJASTHAN आज उन्नीस जगह पे DRY RUN कर रहा है और हम वैसे ही DRY RUN कर रहे हैं जैसे हमको वैक्सीन मिल गई हो, हालांकि वैक्सीन मिली नहीं है।
लोगों को यही उत्सुकता है कि ये कब मिलेगी और कब से आप लगाना शुरू कर देंगे और क्या क्राइटेरिया है कि किन किन लोगों को लगेगा, आम लोगों के लेकर बता पाएं।
सात करोड़ की आबादी है RAJASTHAN की। हम तो ये चाहते हैं कि हर व्यक्ति का जिंदगी जीवन हमारे लिए महत्वपूर्ण है, तो सात करोड़ से ज्यादा ही वैक्सीन चाहिए हमको। अब भारत सरकार के ऊपर है, क्योंकि वैक्सीन के बारे में, उसकी उपलब्धता के बारे में, उसकी कीमत के बारे में, कौन सी वैक्सीन लगेगी, ट्रायल उसका किस किस पे किया गया है और ट्रायल के बाद में कितने लोगों को साइड इफेक्ट्स आए हैं, ये तमाम चीजें तो भारत सरकार को मालूम है। ये राज्यों को उन्होंने कोई कंसल्ट किया नहीं।
क्या भारत सरकार से कोई बातचीत हुई है कि क्या, क्योंकि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पत्र भी लिखा था कि मुफ्त में लगाया जाए।
आप बताइए मेरे को, बीस लाख करोड़ के पैकेज की बात कोविड के दौरान प्रधानमंत्री जी ने जब राष्ट्र को संबोधित किया तो किया था। आज लॉकडाउन में और जिस ढंग से अभी स्थितियां चल रही है कोविड की, राज्यों की चालीस परसेंट रेवेन्यू रिसिप्ट हो गई है। हमारा जी एस टी का हिस्सा जो हमको मिलना चाहिए वो भारत सरकार दे नहीं पा रही है, हमको मिल नहीं रहा है। ऐसी परिस्थिति में वो बीस लाख करोड़ का पैकेज कब काम आएगा? वहां बिहार में चुनाव था, वित्त मंत्री जी वहां गई प्रचार करने, ये कह के आई कि बिहार के हर आदमी को हम निःशुल्क वैक्सीन उपलब्ध कराएंगे। तो बिहार के लोगों को बहुत अच्छी बात है, आप उपलब्ध कराएं, पूरा देश आपका है, थंपिंग मेजोरिटी से आपको चुनाव जिताया है, तो आप पूरे देश के लिए ये निःशुल्क करिए वैक्सीन। और जो आपने अब तक ट्रायल किया है, कौन सी वैक्सीन आप लगाएंगे, कीमत क्या होगी, साइड इफेक्ट क्या है, देश की जनता को बताना चाहिए। वैक्सीन आएगी कब, क्योंकि अभी तक ये बताया नहीं गया कि वैक्सीन कब उपलब्ध होगी, कितनी मात्रा में उपलब्ध होगी, प्रायोरिटी हम क्या रखना है वो तो एक अलग बात है, लेकिन आप जितनी हमको वैक्सीन उपलब्ध कराएंगे उसी हिसाब से तो प्रायोरिटी भी तय होती है।
तो तैयारियां पूरी है, लेकिन अभी भी तस्वीर काफी धुंधली है कि वैक्सीन कब आएगी, किसको लगाई जाएगी, कीमत क्या होगी और सब कुछ भारत सरकार को क्लियर करना है। RAJASTHAN सरकार अपनी तरफ से तैयारी पूरी करके बैठी है। कैमरामैन शर्मा के साथ शरद कुमार, जयपुर।